गूड इबिनिंग हैपी दिपावली आज मैं आप लोंके सामने अपने ग्रेंट फादर श्री लेट एक्सवाट स्वर्गिये रगुनात पंडित गाउं को देरा थाना पालिगन जिला पटना बिहार के निवासी है जो अंग्रेजों के टाइम एकाउंट्स के काम करते थे और एक छोटे मुटे गिरहस्त परिवार के साथ साथ गूल्ड मेडलिष्ट एकाउंटेंट के रूप में रहते हुए पच्चीस वर्षों तक सरपंच का कार्जभार समाले इनके छबी और कार्जिस पूरे बिहार में विख्यात है यह हमारे लिए गर्व की बात है जो मैं इस कुल परिवार में जन लिया इनका श्वाबिमान इमंदारी यह करतब्य निष्टा के साथ साथ अपने परिवार को एक एकठा रखते हुए चालिस मैं तालिस परिवार का सदस को आके बढ़ाने में आहम भूमका निभाते हुए गिरहस्त जीवन का काफी उबदान रहा खेट खलिहान पूरा गाओं एक जूठो करके इनको समर्थन करते थे इनके द्वारा हाई स्कूल प्राथमिक स्कूल माधमिक विद्ध्याले अथक परियास के साथ इन्होंने संचालित करवाए जो आज गौर्मेंट द्वारा कार्जरत है इन्हीं परिवार में मेरा जन्व हुआ और इन्होंने हमें पढ़ाने के लिए इंडिया के सबसे विश्रव ख्याद विदेशों में रुवाइल को लजब आठ लंदन से मास्ट डेगरी के लिए इन्होंने परिरित किया तुर भाग से मेरा उहान जाना संभव नहीं हुआ क्योंकि इनके अंतिम समय में मेरा पढ़ाई चल रहा था लेकिन इनके द्वारा मार्ग निर्देशन में अपने आप को राष्टिय नहीं अंतराष्टिय अस्तरपवे महराजेश्वर पंडिप कला खित्रकला मुर्तिकला निर्दकला में अपने आपको राष्टिय कला अकाद्वने दिल्ली का अस्ताई सदस्व ना जो मेरे लिए गर्व की बात है साथ साथ केंद्रिय विद्याले नमर थिरी ममुन कैन पठान को पंजाब में कला सिच्छक के रूप में कारजरत हूँ या जो मुर्ति देख रहे हैं या मेरे द्वारा बनाया गया है इन्ही सब्जों के साथ जाम देता हूँ जय हिन जय भारत इनके तस्वीर मैंने विभीन रूपों में देखना पसंद करता हूँ यह हमारे दादा स्री और यह उनका लाइफ पोट्रेट है सभी लोगों को अच्छा लगा होगा तु इन्हें सर्फ कराई करेंगे यह मेरे सरकारी निवास है जय हिन जय बारत सुब्धिपावली